हेलो चलो, सो गुड इवनिंग एवरीवन। कैसे हैं सब लोग? कितने लोग मेरे को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं? अच्छा गुड, अच्छी बात है, सभी देख रहे हैं ना, मैं तो फर्स्ट टाइम आपको पढ़ा रहा हूँ। चलो, ऑनलाइन आवाज आ रहा है कि एक बार कंफर्म करेंगे, जल्दी करो। यशस्वी, आवाज आ रहा है क्या मेरा? ओके चलिए, so guys good evening. So online आवाज आ रहा है कि नहीं, एक बार फटाफट कंफर्म करेंगे। चलो, so this side Vipul Shah and मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ टैक्स लॉ एंड प्रैक्टिस। ठीक है, तो आज अपन बेसिक डिस्कशन करेंगे कि एग्जैक्टली सब्जेक्ट क्या है, uh, क्या पढ़ना है, अपन क्लास में क्या क्या चीजें करने वाले हैं और आपको घर पे क्या करना है। सो, पढ़ाई मैं पढ़ाई दो तीन दिन के बाद स्टार्ट करूंगा। अभी बेसिक आपको बताऊंगा कि बेसिकली टैक्स होता क्या है। जो अपना सब्जेक्ट का नाम है ना, टैक्स लॉ एंड प्रैक्टिस। तो अच्छा, टैक्स वर्ड कितने लोगों ने सुना है? टैक्स वर्ड कितने लोगों ने सुना है? हाँ, सबने सुना है ना। तो उसका अपना थोड़ा मीनिंग देखेंगे, है ना। फिर सब्जेक्ट में एंटर अपन एक दो दिन में धीरे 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 एंटर करेंगे एग्जैक्टली होता क्या है। ठीक है, तो अभी कोई बता सकता है कि टैक्स होता क्या है? काफी लोगों ने हाथ ऊपर किया इसलिए पूछ रहा हूँ, आया तो ठीक, नहीं आया तो एक्सेलेंट। क्या होता है टैक्स? सबने नाम सुना रहेगा ना, इनकम टैक्स, फीस भरा उस पर जी एस टी, नाम काफी सारे सुनेंगे। म्यूनिसिपल टैक्स सुना रहेगा, प्रॉपर्टी टैक्स सुना रहेगा, क्या नहीं सुना ये? अपन व्हीकल लेते उस समय भी वो टैक्स लगता है, है ना। टू व्हीलर कार पे टैक्स लेती है गवर्नमेंट। तो क्या होता है टैक्स? टोल लगता है, और कौन से टैक्स देते हैं? बहुत सारे टैक्सेस लगते हैं कि नहीं? तो टैक्स होता है क्या आपके हिसाब से? करेक्ट, एक्सेलेंट। ये गवर्नमेंट का इनकम है, है ना। Government needs money for various purpose. तो टैक्स बेसिकली होता क्या है? It's a source of income for the government. ठीक है, but before going ahead for tax, पहले अपन देखेंगे कि मैं आपको कैसे पढ़ाने वाला हूं, अपन क्या क्या चीजें कवर करेंगे और बाकी फिर मैं आपको डिटेल बताता हूं एक बार फिर, क्योंकि पहले आपको डाउट्स देंगे कि सर क्या क्या कवर करेंगे, तो पहले वो बेसिक डाउट क्लियर कर देता हूं, फिर चार महीने पढ़ना ही है, बाकी कुछ काम है नहीं। ठीक है, चलिए। सो अपने को अभी क्या क्या अपने को मिलने वाला है? यस, बराबर आंसर है, it's revenue for the government. Great. तो सबसे पहले आपको मिलेंगे अपडेटेड नोट्स, जिसमें दो पार्ट है अपने सब्जेक्ट में, शायद आपको पता रहेगा। एक पार्ट डायरेक्ट टैक्स है एंड दूसरा पार्ट कौन सा है? इनडायरेक्ट टैक्स, जिसको बोलते हैं जी एस टी एंड कस्टम। तो ऐसे दो पार्ट्स के आपको नोट्स मिल जाएंगे। अभी नीचे लिंक में मैंने एक चैप्टर के नोट्स ऐड कर दिए है, कल तक नोट्स पूरे फाइनल होके प्रिंट हो जाएंगे ना, आपको जल्दी मिल जाएंगे। उसमें अमेंडमेंट्स आते हैं, तो आपको मैं अपडेटेड नोट्स दे रहा हूँ। अभी जो बैच खत्म हुआ उनके लिए वो अमेंडमेंट्स कवर के लिए आपके लिए सभी अमेंडमेंट्स अपन ने कवर किए हैं।
तो ये हो गया अपने Revision notes जो आपको मिलेंगे, मतलब मेन नोट्स मिलेंगे। अभी प्रॉब्लम क्या होता है जो मैंने ऑब्जर्व किया है, अभी आप में से काफी लोगों ने एक ग्रुप देके आए हैं, तो ऐसा आपको हुआ है क्या कि पढ़ने के लिए बहुत सारी चीजें हो जाती है एक दिन पहले, मतलब चार में इतना फील नहीं होता है क्योंकि डेली अपन थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं, बट एग्जाम के एक दिन पहले सडनली क्या होता है, नहीं हो गया, वो इंटरनेट कनेक्ट नहीं हो रहा था। प्रसाद बस ऐसे एक बार चेक करो, शायद दो ही चालू रखना है, कूलिंग बहुत ज्यादा हो रहा है तो दो ही कोई भी चालू रखो, कैसे नहीं हो सकती, फिर कम पे रखो चारों, मतलब उनको ठंडी ना लगे, सोना जाए बच्चे, नहीं तो बोल रहे ब्लैंकेट के अरेंजमेंट करो, इसलिए। सो, तो ये मेन नोट्स तो आपको मिलेंगे, आपको मिलेंगे Revision notes, है ना। अभी Revision notes का फायदा क्या होता है कि एग्जाम के एक दिन पहले आपको उतना ही पढ़ना है। सपोज लेट से आपको एक बुक छह सौ पेजेस का एग्जाम्पल, क्लास के नोट्स एक दिन में आप पढ़ सकते हैं क्या छह सौ पेजेस? कितना भी प्रिपरेशन करो, can you revise six hundred pages one day before the exam? उसमें होता क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मिस हो जाती है जो इजी वो हम पढ़ लेते हैं, मतलब there is a probability कि अपन कितना पढ़ पाएंगे। इसलिए Revision notes बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको अपडेटेड मिलेंगे Revision notes. तो ये आपको घर पे यूज करना है पढ़ाई करने के लिए, करेक्ट ना। तो इससे आपको पढ़ाई करना एकदम आसान हो जाएगा। जित कितना ही बड़ा चैप्टर हो, आप Revision notes, मतलब जो आउटस्टेशन नोट्स है, मैंने जो हाथ ऊपर किया था, मैंने लास्ट टाइम उनको चैलेंज दिया था कि आप घर पे जाते जाते आपका पूरा सब्जेक्ट रिवाइज हो जाएगा, इतने उसको क्रिप्स फॉर्म में बनाया। बट ये भी मैं आपको अपडेट करके दूंगा, लास्ट बैच के मेरे पास है, बट उसमें अमेंडमेंट ऐड करके मैं आपको पूरा अपडेट करके दूंगा, तो ये आपको मिलेगा। उसके बाद आपको मिलेंगे चार्ट्स। अभी चार्ट्स का पर्पस क्या होता है, मैं जो क्लास में कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूँ मैं चार्ट बेसिस पे पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैं ऐसा मानता हूँ कि विजुअल चीजें याद रखना स्टूडेंट के लिए आसान है। So you will be getting around five to seven hundred charts, ठीक है, जो आपको नोटबुक में लिखना है, जिसको हमने नाम दिया कॉन्सेप्ट चार्ट। जैसे कोई मैं कॉन्सेप्ट आपको पढ़ा रहा हूँ, डायरेक्टली नोट्स देके पढ़ाऊंगा ना तो वो टाइमिंग याद रहेगा, बट अगर डायग्राम फॉर्म में अगर आपका प्रेजेंटेशन रहेगा तो क्या होगा, कौन सी चीजें याद रहती है बताओ। डायग्राम लर्न करना बहुत आसान है, तो डायग्राम फॉर्म में आपको चार्ट्स बनाना है तो अपने को चार्ट के लिए एक अलग बुक लगेगा। सो, यहाँ पे क्लास में आपको दो तीन प्रकार के बुक्स लगने वाले हैं। एक रेगुलर जो मैं क्लास में यूज करूंगा वो चार्ट बुक कंपलसरी अलग होगा, पहले बता रहा हूँ मिक्स मत करना, आपको पढ़ने में तकलीफ होगी, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बड़ो क्या होगा चार्ट बीच में क्लास का आपको पढ़ने में दिक्कत होगी। ये चार्ट अपने को एग्जाम के एक दिन पहले यूज करना है। तो फिर ये Revision notes और चार्ट्स में फर्क क्या है? फिर Revision notes को और Revision notes में तो पूरा कॉन्सेप्ट है, थ्योरी है। चार्ट्स में जो न्यूमेरिकल वाले कॉन्सेप्ट्स है जो मैं क्लास में पढ़ाता हूँ उसके वो चार्ट्स है, ठीक है। तो ये चार्ट जो है वो टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स के एंड Revision notes पूरे सिलेबस के हैं। तो ये भी आपको मिलेंगे, जो आपके अपना जो आपको एक्सेस मिलेगा ना उसमें मैं अपलोड कर दूंगा और मैं आपको क्लास में दिखाऊंगा, बस उसको आपको लिखना है क्लास में। उसका पी डी एफ मिलेगा बट उसमें खाली पी डी एफ रख के मतलब नहीं है, वो अगर आपने नहीं लिखा तो याद नहीं रहेगा, पूरा पर्पस खत्म हो जाएगा।
अभी ये हो गया। नेक्स्ट आपको मिलेगा सब्जेक्ट एनालिसिस शीट। अब ये होता क्या है, काफी लोगों को पता है, जिन लोगों ने एक ग्रुप देखे आए हैं उनको पता है। ऑनलाइन या आप कोई बता सकता है what is subject analysis sheet? हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, उसका एक्सपेक्टेड वेटेज, ये आपको मैं एडवांस में दे दूंगा, ताकि आपको घर पे मैपिंग करना क्या होगा, आसान होगा कि इस चैप्टर का वेटेज तीन मार्क है, इसमें दो, इसमें न्यूमेरिकल आता है, इसमें खाली थ्योरी आता है, एक्स वाई जेड, इसमें एम सी क्यू आता है। तो ये मैं आपको पहले ही एनालिसिस करके देने वाला हूँ। ये आपके ड्राइव में सब ऐड होगा, मैं आपको अपडेट कर दूंगा, don't worry. अभी अपने को जरूरत नहीं, अभी दो तीन दिन तो मैं आपको बस बेसिक ही पढ़ाने वाला हूँ कि टैक्स होता क्या है, सब्जेक्ट क्या आइडिया दूंगा। डायरेक्टली मैं ऐसा पेज खोल के पढ़ाना स्टार्ट नहीं करूंगा क्योंकि आपको आइडिया नहीं है। एक बार सब्जेक्ट समझ लो क्या है, एंड ये सब्जेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग है। रीजन क्या पता है क्या? See, forget about the exam point of view, आपको लाइफ टाइम डायरेक्ट टैक्स देना है कि नहीं देना है? देना है। आपको जीएसटी भी देना है। तो ये दोनों टैक्सेस आपको लाइफ टाइम डील करना है। प्लस मैं जो लेक्चर लेता हूँ उसमें you can help your parents also in taxation matter, उनको भी आइडिया है कि आप कितना पढ़ रहे हो। सो ये सब्जेक्ट ऐसा है, don't study only from exam point of view, real life में भी आपको उसको अप्लाई करना है। वो उसके लिए दो तीन साल लगेंगे। सीएस बनने के बाद आपको डायरेक्ट टैक्स भी अप्लाई होगा और जीएसटी भी अप्लाई होगा, तो आपको उसका फायदा होगा। So don't study only from exam point of view. Now main जो अपना चैलेंज है वो है ये है, आपको मैं टेस्ट शेड्यूल दूंगा, क्लास शेड्यूल दूंगा। अभी दोनों में फर्क क्या है? क्लास शेड्यूल का मतलब है अपन जो सिलेबस फोर मंथ्स में कंप्लीट करेंगे, चैप्टर कब स्टार्ट होगा, कब कंप्लीट होगा, तो आपको एक पैटर्न पता रहेगा कि कब कौन सा चैप्टर स्टार्ट होगा। बट ये पैटर्न फिक्स नहीं है। जैसे मैं एक टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, अभी बच्चों को डाउट्स आ गया तो फिर मैं बोलूंगा कि ठीक है अपन उस पर टाइम एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करेंगे। तो ये टेंटेटिव आपको आइडिया आएगा कि कैसे अपन अपन लाइन से ही आने वाले हैं। मैं मेरा सीक्वेंस फिक्स है, मैं उसी सीक्वेंस में पढ़ाता हूँ, मैं कोई पैटर्न चेंज नहीं करता हूँ, क्योंकि मेरे सब टॉपिक एक दूसरे से क्या है, कनेक्टेड। तो मैं सब बीच में टॉपिक उठा नहीं सकता हूँ, it's all sequence. तो ये आपको मिलेगा एंड टेस्ट शेड्यूल भी रहेगा। अभी टेस्ट जो होगा वो मैं आपको बताऊंगा कैसे होगा। तीन तीन चैप्टर का टेस्ट होगा, every after three chapters test होगा। तो ये आपको भी ध्यान में रखने की बाय डिफॉल्ट प्रैक्टिस है। और आपको मैं एक वीक का समय दूंगा उसको लिखने के लिए, जो पुराने उनको पता है सिस्टम क्या है, same way it will happen. But मैं पहले क्यों बता रहा हूँ कि आपको डाउट ना रहे कि क्लास में क्या होगा। तो ये टेस्ट शेड्यूल दूंगा, क्लास शेड्यूल मेरा रहेगा आपको कि कब कौन सा टॉपिक स्टार्ट होगा, कब खत्म होगा, बैच कंप्लीट कब होगा, सर छुट्टियां कितनी मिलेंगी, सब बताऊंगा। मेन तो वो है ना, दिवाली की छुट्टी कब मिलेगी, मैराथन कब रहेंगे, क्योंकि अपन हॉलीडे में पहले पहुंच जाते हैं, पढ़ाई में बाद में पहुंचते हैं, तो दोनों आपको बताऊंगा। Then उसके बाद आपको जो मेन चीज है वो है एक्स्ट्रा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, क्योंकि अपना सब्जेक्ट है न्यूमेरिकल का, एंड जहां पे न्यूमेरिकल आता है हमको थोड़ा डर लगता है।
बराबर है कि नहीं, कि कैलकुलेशन में थोड़ा गड़बड़ लगता है, तो उसके लिए मैं आपको हंड्रेड क्वेश्चंस दूंगा एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए। मैंने ये सब लास्ट बैच में भी दिया है, तो अगर आपको कोई फ्रेंड पहचान रहा है तो ये यूज मत करना, उसमें थोड़े अपडेट्स करके दे रहा हूँ। सो ये मैंने लास्ट बैच में भी दिया है, वही आपको देने वाला, बस आपको अब थोड़ा इंप्रूव वर्जन करके अमेंडमेंट्स ऐड करके सब चेंजेस करके दे रहा हूँ। तो वो यूज मत करना, क्योंकि आपके फ्रेंड्स रहेंगे, आप बोलेंगे मैं उनसे लिंक लेता हूँ, मत लेना, वो उनके बैच के लिए परफेक्ट था, आपके बैच के लिए उसमें थोड़े एटी परसेंट सेम ही है, ट्वेंटी परसेंट अपडेट्स है, तो मैं आपको अपडेट करके दे रहा हूँ। तो ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन का फायदा क्या है, इसमें हंड्रेड क्वेश्चन है टोटल, डी टी जी एस टी सब मिला के, ये आपको घर पे प्रैक्टिस करना है, क्योंकि जब तक न्यूमेरिकल आप सॉल्व नहीं करेंगे, आप खुद सॉल्व नहीं करेंगे, तब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। क्लास में तो फैकल्टी के सामने सबको समझ में आता है कि नहीं आता है, आता है कि नहीं आता है? क्लास में ऐसा लगता है कि समझा नहीं, नहीं समझा तो हम फैकल्टी को पूछते हैं सर नहीं समझा है, तो प्रॉब्लम टेम्पररी सॉल्व होता है। बट क्या होता है, अपने मेमोरी से चीजें निकल जाती है। इसलिए ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो होंगे उससे आपको घर पे प्रैक्टिस कर, ये भी सोल्यूशन रहेंगे, डाउट्स मैं क्लियर करके दूंगा, तो ये भी आपको मिलेगा। इसके अलावा हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट सेक्शन का मैं आपको ऐसे लिस्ट, ये दिख रहा है आपको, ऐसे मिलेगा आपको, क्योंकि काफी बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं सर हर एक सेक्शन लर्न करना जरूरी है क्या? ये क्वेश्चन आता है कि नहीं? कितने लोगों को आता है क्वेश्चन है सभी, और लॉजिकल क्वेश्चन, इतने सेक्शन, मतलब मैं भी जब स्टूडेंट था तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि इतने सेक्शन कैसे लर्न करेंगे। तो हर एक चैप्टर में से इंपॉर्टेंट सेक्शंस, उसका मैं आपको लिस्ट ऐसे दिख रहा है, यही फॉर्मेट में आपको मिलेगा, ये उसके फोटो है, बट अब इस पर काम चालू है, मैं आपको रिफाइन करके दे रहा हूँ, ये आपको मिलेगा ताकि आपको जो डर है वो नहीं रहेगा। एंड the main thing आज ही बता रहा हूँ, ऑनलाइन ध्यान से सुनना, आपको सेक्शन सभी लर्न करने की जरूरत नहीं, इतने सेक्शन कोई भी लर्न कर सकता है, जरा प्रैक्टिकली सोचो, एक सब्जेक्ट में दो सौ सेक्शन, उसमें से कौन सा एक मार्क का सेक्शन आएगा, कोई आपको मतलब ब्रह्मदेव नहीं बता सकता। जो पेपर सेट करते उनको ही नहीं पता रहता कि इस बार कौन से सेक्शन का क्वेश्चन पूछना है, उनको ही सोचना पड़ता है इतने सारे सेक्शन से। तो मैं हमेशा बोलता हूँ, हर बैच में बोलता हूँ कि सेक्शन पढ़ के रखो, उसको फोर्स मत करना कि रटने की। अपन ने रट भी लिया तो भी एग्जाम में जाके अपन अमेंडमेंट करने के बहुत सारे चांसेस है। अमेंड मतलब हम खुद सेक्शन बदल डालते हैं कि कंफ्यूजन होता है कि ट्वेंटी नाइन फाइव है या ट्वेंटी नाइन सेवन है। तो आज ही मैं आपको डे वन को ही बता रहा हूं कि सेक्शन के पीछे मत भागो। मैं जहां पे I am P लिख के दूंगा उसको रटना ही है, मैं आपको बताऊंगा वो कि भाई ये सेक्शन मत भूलना, डायरेक्टली सेक्शन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, तो वो मेरे को पता है कि आपके प्रॉब्लम्स क्या क्या है, जो तो मैं आपको उसका सोल्यूशन दूंगा। तो ये भी आपको लिस्ट मिलेगा। एंड मेरे हिसाब से जो सबसे इंपॉर्टेंट है ये लास्ट पॉइंट है, ये है यूट्यूब लाइव सेशंस। ये मैंने लास्ट बैच में लिए थे, लगभग पंद्रह से बीस सेशन मैंने लिए थे। अब ये होते क्या है, मैं एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करा के लेता हूँ, इसमें पढ़ाया कुछ भी नहीं जाएगा, क्लास करा, ये एक्स्ट्रा प्रैक्टिस है। जैसे अपना चैप्टर वन हो जाएगा, उसके मैं कुछ एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल सॉल्व करके लूंगा। अब इसका फायदा क्या है, सपोज आपको लगता है सर मेरे को चैप्टर वन में थोड़ा और प्रैक्टिस चाहिए, तो उस सेशन में आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। तो ऐसे हर एक एक दो दो चैप्टर के बाद will have extra practice. ऐसे मैंने एक सौ चालीस क्वेश्चन लास्ट बैच में सॉल्व किए, ये यूट्यूब पे अपने आप चेक कर सकते हैं। एंड आपको कोई फ्रेंड है तो उनको पूछ लेना कि सर ने कितने सेशंस लिए, लगभग ट्वेंटी सेशंस हुए, एक सेशन में दस क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए। तो if you ask me कि टोटल अपन कितने क्वेश्चंस कवर करेंगे, बता देता हूं कि क्लास में कितने न्यूमेरिकल्स कवर होंगे टोटल। अपना जो मेन नोट्स है जो आप और मैं मिलकर सॉल्व करेंगे वो है लगभग चार सौ क्वेश्चंस मिनिमम बता रहा हूं। आपको जब कल नोट्स मिलेंगे उसके इंडेक्स में मैंने दिया है चैप्टर वाइज कितने क्वेश्चंस हर एक चैप्टर में है। So will be doing minimum four hundred questions in class, plus live session में मैं दो सौ लूंगा। कितने हो गए टोटल बताओ? ऑनलाइन टोटल कितना हो गया? छह सौ। प्लस आप खुद घर पे सॉल्व करेंगे सौ क्वेश्चंस, कितने हो गए? अब इतने क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद रिजल्ट क्या आने वाला आपके सामने? सेवन हंड्रेड में से एग्जाम में दस ही क्वेश्चंस आते हैं, बताओ आएंगे कि नहीं? अभी जो लास्ट दो पेपर हुए हर एक एडजस्टमेंट अपने नोट्स में से आया, हर एक। आपको ऐसे एक भी एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा जो क्लास में कवर नहीं हुआ है। बट प्रॉब्लम क्या है, रेंज बहुत बड़ा है, तो उसमें से कौन सा एडजस्टमेंट आएगा that is a question mark. But ऐसा हुआ ही नहीं कि ये तो हुआ ही नहीं क्लास में, that has not happen. तो ये जो मैं इतना करा के लेता हूँ एक्स्ट्रा क्वेश्चन, तो ये यूट्यूब का सेशन शाम को रहेगा सेवन टू एट, तो सबको अटेंड करना है। ये एक्स्ट्रा सेशन है, मैं क्यों ले रहा हूँ ताकि आपको इजी लगे। तो जितने लोग अटेंड कर सकते हैं यहाँ पे बैठ के अटेंड करना है करो। अपन देखते हैं टाइम अपन मैनेज कर लेंगे। अगर आप चार बजे फ्री हो तो we'll have four to five also, मतलब आपको रुकने की जरूरत पड़ी नहीं, या फिर घर पे जाके देखो, वो तो एक्स्ट्रा है। मैं एक्स्ट्रा किन के लिए करा रहा हूँ, जिनको लगता है कि हमको न्यूमेरिकल में डर लगता है तो उनके लिए वो सेशन है। अगर आपको लगता है कि सब कॉन्सेप्ट क्लियर है, मेरे को सब आ रहा है, तो नहीं किया तो भी चलेगा। सी अल्टीमेटली आपका और मेरा पर्पज एक ही है, क्या है? आपको अच्छे मार्क्स से एग्जाम क्लियर करके देना है विद अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि ये सब्जेक्ट ओनली एग्जाम के हिसाब से ना पढ़ो, ये आपको लाइफ टाइम लगने वाला है। और मैं आपको इतने सारी इंसाइट देने वाला हूं जिसमें आपको बहुत सारा फायदा होगा। करेक्ट ना? मैं आपको कुछ इन्वेस्टमेंट टिप्स दूंगा जब हमने एक चैप्टर पढ़ेंगे डायरेक्ट टैक्स में, है ना। तो इन्वेस्टमेंट टिप्स अगर आप मेरे फॉलो करेंगे तो आज ही बता रहा हूं आपके रिटायरमेंट के दो तीन करोड़ ऐसे ही बढ़ जाएंगे, don't worry. Yes, आप जो भी इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें बढ़ जाएंगे। So I am not going to ask how much your parents earn, मेरे को उसमें इंटरेस्ट नहीं है। मैं आपको स्ट्रेटेजी बताता हूँ कि आपको क्या करना है, मैं आपके लिए प्लान बना के दूंगा, not for parents, but आप वो प्लान एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो इन्वेस्टमेंट प्लान आपको एग्जीक्यूट करना है बस, तो don't worry about the money part also. तो ये सब अपन करने वाले हैं। Now now any question still now from your part, this is the way I am going to proceed. तो ये कितने हो गए, तीन और तीन छह, बस नौ चीजें हम क्लास में सब कवर करने वाले हैं।
And in addition to this आपको बहुत सारी चीजें मैं दूंगा, वो एडिशनल मैं अभी कमिट नहीं करूंगा, जैसे होगा मैं आपको बताते जाऊंगा कि ये अपन एक्स्ट्रा करने वाले हैं। तो any doubt regarding this? So this is the pattern. अगले four months these are the things we are going to covered and will be doing highest questions in India. ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, सेवन हंड्रेड क्वेश्चंस कोई भी स्टूडेंट सॉल्व नहीं करता है। कितने बार क्वेश्चन? Seven hundred. Yes, बस सौ क्वेश्चन का जिम्मेदारी आपका है, क्योंकि सभी क्वेश्चन मैं ही सॉल्व करूंगा ना तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो हंड्रेड क्वेश्चंस आपको करना है, बाकी छह सौ क्वेश्चंस मैं करा के लूंगा। एंड बताओ सात सौ क्वेश्चन होने के बाद दस क्वेश्चन नहीं, ऐसा हो सकता है क्या? अगर ऐसा होता तो then मेरे को कंपल्सरी रिटायर मिलना है, क्योंकि उसमें आपका गलती नहीं, मेरा गलती है फिर। So don't worry. और आप दो साल के पेपर आपको चेक करना है, जैसे क्लास चलोगे मैं आपको पेपर दिखाऊंगा क्लास में कि देखो ये एडजस्टमेंट, ये पेज नंबर, हर एक एडजस्टमेंट का मैं आपको पेज नंबर बताऊंगा कि ये जो भी पेपर हुआ, दो पेपर हुए ना न्यू सिलेबस के, ये हर एक चीज कवर किया था। But what I found, paper में प्रैक्टिस स्टूडेंट का थोड़ा क्या होता है, कम हो जाता है, जितना चाहिए उतना प्रैक्टिस कम होता है, फिर थोड़ा प्रॉब्लम आता है। तो मतलब मेरे हिसाब से ये यूट्यूब सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इसमें अपन एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कर रहे हैं। आप खुद भी कर सकते हैं, बट अगर आपका नहीं हो रहा तो मेरे साथ होता है प्रैक्टिस, आपको डाउट भी क्लियर होते हैं। एंड लास्ट में आपको बना के दूंगा एकेडमिक प्लानर। अब ये होता क्या सर, ये प्लानर होता है कि टैक्स पढ़ा कैसे जाता है, क्योंकि खाली मैंने क्लास में बता दिया समझ गए, ये तो यहाँ तक ठीक है, सी सबको सब कुछ समझ में आता है, सही बोल रहा हूँ कि नहीं? जिन लोगों ने ग्रुप वन किया है क्लास में सब कुछ परफेक्ट ही होता है, स्टिल एग्जाम में गड़बड़ होता है कि नहीं? तो वो गैप ब्रिज करने के लिए घर पे टैक्स पढ़ाई कैसे करना है, ये मैं आपको इंडिविजुअल शेड्यूल बना के दूंगा, क्योंकि हर एक स्टूडेंट का पढ़ने का तरीका अलग होता है। कोई रात को पढ़ाई करता है, कोई दिन में पढ़ाई करता है, किसी को याद नहीं रहता है, बट उसके लिए आपको मेरे को अप्रोच करना पड़ेगा कि सर हम ऐसे टैक्स पढ़ रहे हैं, हमको ये प्रॉब्लम आ रहा है, then I can give you solution. Last time मैंने स्टूडेंट को, हर एक स्टूडेंट को कस्टमाइज बना के दिया था कि तुम ये ट्राई करो, ये ट्राई करो, एंड काफी स्टूडेंट्स को फायदा हुआ है। सो लास्ट टाइम मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स का प्लानिंग करके दिया था कि उनको किसी को याद नहीं रहता है, किसी को रिवाइज कैसे करना समझ में नहीं आता है, फिर डेली इतना होमवर्क कैसे मैनेज करना है, तो ये सब मैं आपको बताऊंगा। तो ये लास्ट है एकेडमिक प्लानर। अभी आप बताइए इतनी चीजें होने के बाद आपको क्या लगता है, आपका रिजल्ट अच्छा हुआ कि नहीं होगा? बस इसमें एक ही चीज आपको करना है, कौन सी बताओ, ऑनलाइन बताओ कौन सी एक चीज आपको करना है, एक ही चीज आपको, बाकी तो मैं करा के लूंगा। कौन सी? बस हंड्रेड क्वेश्चन आपको, वो भी क्यों सॉल्व करना है, कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तो मैं ही सॉल्व करूंगा तो फिर क्या है, टेस्ट मेरा थोड़ी है, मेरा एग्जाम देखिए हो गया दो हज़ार ग्यारह में, टेस्ट आपका है ना, मैं सॉल्व करके क्या फायदा, मैंने तो नोट्स बनाया वो, तो मेरा क्वेश्चन मेरे को आने वाला है।
तो बस इतना ही है। तो इतनी सारी चीजें अपन क्लास में, इसके अलावा आपको चाहते तो आप बता दीजिए कि, बट अभी नहीं, एक वीक जाने दो, आपको अगर लगता है कि सर ये ऐड करेंगे तो फायदा होगा तो अपन वो भी करेंगे। I am flexible. ये मैंने मेरे सबसे बेस्ट पैकेज बनाया है कि अगर ये टेन टूल्स अगर स्टूडेंट्स को मिल गए और उसने अगर चार महीने मेरा साथ दिया बिना एक्स्ट्रा डोका यूज किए, कुछ स्टूडेंट फैकल्टी के आगे सोचते हैं तुम भाई टैक्स फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, मैं डेली दस घंटा पढ़ा रहा हूँ दो हज़ार ग्यारह से, तो आप नंबर ऑफ आवर्स में एक्सपीरियंस काउंट करो, प्लस इतने सारे क्लाइंट्स का मैं रिटर्न्स फाइल कर रहा हूँ। सो आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, मैं दिन भर चौबीस घंटे यूज करता हूँ, तो मेरे को पता है कि ये सब्जेक्ट को कैसे मैनेज करना है। बस आपको क्या करना है, साथ देना है, ठीक है। Any question? सो ये था, अभी अपन थोड़ा थोड़ा पढ़ना स्टार्ट करेंगे। बस मेरे को इतना आपको एक बताना था कि क्या क्या चीजें अपन क्लास में कवर करने वाले हैं। तो अभी अपन पहले अपडेटेड नोट्स पे अपन काम करेंगे। नोट्स में आपको एक दो दिन में, अभी लिंक में एक चैप्टर के नोट्स दिए है, but for next two three days आपको नोट्स की जरूरत नहीं, क्योंकि टैक्स होता है कि पहले मेरे को बताना है। मैं directly chapter one open introduction to tax धाड़ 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 पढ़ना ऐसे स्टार्ट नहीं करता हूं मैं। आपका बेस बिल्ड होना चाहिए, क्योंकि अपन एग्जाम हिसाब से नहीं पढ़ रहे, आप एग्जाम तो पास होने वाले हो, don't worry with very good marks, क्योंकि मैं इतना आपसे काम करा के लेने वाला हूं, कोई स्टूडेंट फेल होने का चांस ही नहीं है। एक ही रीजन से हो सकता है गड़बड़, अगर आपने इसमें एफर्ट नहीं डाले तो फिर प्रॉब्लम आएगा। जैसे मैंने आपको होमवर्क दिया कि भाई ये चार्ट्स बना के लेके आओ, तो आपने ड्रॉ करके लाना जरूरी है। कुछ होमवर्क दिया, अच्छा और एक होमवर्क रहेगा, आज ही बता रहा हूं। दूसरा होमवर्क रहेगा इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल सॉल्व करना है। लास्ट बैच में पूरा मॉड्यूल मैंने सॉल्व करके लिया, you can ask your friends. But solve मतलब कैसे, मैं होमवर्क देता था, बच्चे घर पे सॉल्व करते थे, मैं डाउट्स क्लियर करता था। सो लास्ट बैच में अपन ने इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल भी पूरा सॉल्व किया है। सो मॉड्यूल क्यों सॉल्व करना है, ताकि मैं जो पढ़ा रहा हूं वो कितना रिलेवेंट है आपको आइडिया आएगा। अपन इतना हायर लेवल पे पढ़ रहे हैं, you will find model questions very easy. तो इससे मेरा एक क्रॉसिंग हो कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ, आप भरोसे से क्लास लगाएंगे ना, वो वेरीफाई हो जाएगा कि अरे ये तो मॉडल में कितना सिंपल दिया, और आपको मेरे नोट्स का क्वालिटी क्या है समझ में आएगा कि किस स्किल पे अपन ने नोट्स बनाए हैं, किस पे कितना मेहनत है, इतने लेंदी नोट्स है बट उसका पर्पस क्या है आपको समझ में आएगा पढ़ने के बाद। मॉडल भी अच्छा ही है बट न्यूमेरिकल जो पार्ट है वो आपको घर पे सॉल्व करना है। तो आपको क्या क्या होमवर्क रहेगा बताओ, सब लोग बताओ क्या क्या होमवर्क रहेगा। हंड्रेड क्वेश्चंस करना है, वो अभी नहीं, कब करना है, दिवाली के बाद, मतलब सिलेबस के बाद, क्योंकि वो ओवरऑल है। डेली घर पे क्या करना है आपको, मैं आपको मॉडल को होमवर्क दूंगा, बस वो करके आना है। एंड वो होमवर्क में मिस्टेक्स नहीं होता है किसी का। ऑनलाइन आप बता सकते हैं क्या मॉडल के होमवर्क में मिस्टेक नहीं होता किसी का भी? कोई सोच सकता है क्यों? क्योंकि सॉल्यूशन रहता है। अरे सॉल्यूशन रहता है ना, मिस्टेक होने का चांस ही नहीं। अपन सॉल्यूशन देख के सॉल्व करते हैं, रिवर्स चार्ज। तो मॉडल का फायदा क्या है, सॉल्व भी होता है, डाउट भी नहीं आता, क्योंकि सॉल्यूशन पता है, देख के धड़ धड़ धड़, C C P cut copy paste.
बस। तो मॉडल का मॉडल आपका सॉल्व हो ही जाएगा क्योंकि सॉल्यूशन सामने रहता है। तो ये मॉडल भी आपको सॉल्व करना है। So this is what I am going to offer you online. Do have any questions? Yes, आपको लगता है और कुछ ऐड करना चाहिए? इतना बहुत ज्यादा है, सफिशिएंट इतना? एंड ये सब मैं करा के लूंगा, बस क्या चाहिए बताएगा, अटेंडेंस चाहिए, है ना। स्टूडेंट ने क्लास को आना चाहिए। फिर वो मैंने अगर आप आए नहीं, घर पे पढ़ाई नहीं की, अभी काफी लोग तो एक्सपीरियंस है जो ग्रुप वन से ग्रुप टू में आए, वो अच्छे एकदम एक्सपीरियंस लेके आए हैं, सो उनको पता है कि क्या गलती हुई, अभी गलती क्या नहीं करना है। पर जो नए स्टूडेंट्स है जो डायरेक्टली ग्रुप टू में आए हैं, तो उनको थोड़ा ग्रुप वन के बच्चों से बात करनी पड़ेगी कि उन्होंने, बट एडवांटेज क्या इस ग्रुप में एक सब्जेक्ट कम है, सही बोल लो कि नहीं? ग्रुप वन में छह बजे तक बैठने, यहाँ पे आपको चार सवा चार बजे जो भी टाइम है आप जल्दी फ्री हो जाओगे। So you have ample time for study. तो ऑनलाइन शैल we proceed? एक बार हाँ बोल दो, ऑनलाइन करेंगे स्टार्ट फिर। तो पहला शब्द अपन देखते हैं, कुछ अगर आपको डाउट्स नहीं है तो। क्या पहला शब्द था मैंने कहा था, क्या पढ़ना है अपने को सबसे पहले? टैक्स क्या होता है। अच्छा, उसमें दो पार्ट है, डायरेक्ट टैक्स पार्ट है एंड जीएसटी पार्ट है। Initially we are going to start with yes notes books. हाँ अच्छा, नोट्स कितने लेने हैं अपने को? दो नोटबुक लगने वाले हैं, एक जो आप मेरे साथ क्लास में यूज करोगे और एक चार्ट्स बनाने के लिए। जो यहाँ पे मैं आपको कॉन्सेप्ट चार्ट बताऊंगा ना, वो आपको घर पे बनाना है। उसका पीडीएफ आपके ड्राइव में ऐड कर दूंगा, बस आपको देख के बनाना है। उससे क्या कॉन्सेप्ट याद रहेगा। एंड आपको अपने एक दो चैप्टर का एक्सरसाइज किया ना, आपको समझना कि कितना ईजी हो रहा है। मतलब लास्ट बच्चे ने बच्चों ने आठ आठ घंटे में पूरा टैक्स खत्म कर दिया रिवाइज करके, क्योंकि उसको इतना हमने समरी फॉर्म में बना के रखा था, main notes, revision notes, concept chart. जिनको चार्ट्स नहीं बनाना है कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आप मेरे को एक हजार पेजेस बारह घंटे पढ़ के दिखाओ, सिंपल है कि नहीं? अपना पर्पस क्या है? एग्जाम के एक दिन पहले रिवाइज होना चाहिए कि नहीं? और अपना मेमोरी कितना स्ट्रांग है अपने को पता है, है ना? बराबर है? अपना मेमोरी कितना अच्छा बताओ, अपने को कॉन्फिडेंस है, अपन सब गजनी है, है ना? वो थोड़े समय याद रहता है, बट कुछ चीजें बराबर याद रहती है, कुछ फोन नंबर हम कभी नहीं भूलते। तो जो लर्न कर रहे हैं वो कभी नहीं भूलते। बट जहां पे इंपॉर्टेंट चीज, अच्छा किसी को ऐसा है क्या? नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। जिन्होंने रिकॉर्डिंग लिया है उनको मैं अमेंडमेंट्स अलग से दे दूंगा, ज्यादा अमेंडमेंट्स don't worry. मैंने अभी कहा हार्डली टेन ट्वेंटी परसेंट है, सो don't worry. अच्छा किसी को ऐसा होता है क्या क्लास में, सर हम पढ़ते हैं भूल जाते हैं? मेरे पास बहुत भारी टेक्निक है, पहले दिन आपके सब प्रॉब्लम सॉल्व कर देता हूँ। मतलब जब आप एग्जाम देंगे तो पास होके पेड़े लेके आना है आधा किलो, कौन से मैं दुकान में बताऊंगा वहीं से लेके आना है। किसी को है कि ऐसा भूलने की बीमारी, किसी हम पढ़ते ही याद नहीं रहता है? नहीं, मेरे को ये प्रॉब्लम था, मेरे को डॉक्टर ने बहुत भारी सोल्यूशन दिया फ्री में।
मैं कोई चार्जेस नहीं लूंगा, बट किसी को तो आप भी बताओ कि सर ऐसा होता है, हम पढ़ते हैं बाद में भूल जाते हैं, बार बार पढ़ना पड़ता है। ऑनलाइन एनीवन हैविंग this? कितने पेजेस का नोटबुक? दो सौ पेजेस का है ना, इनफ है दो सौ पेजेस के दो। हाँ, तुमको प्रॉब्लम है? क्या नाम है दोस्त तुम्हारा? युवराज सिंह, सॉरी युवराज, ठीक है। अच्छा, मेरे को भी प्रॉब्लम था ये। तो तुम युवराज कहाँ से हो तुम? गुजरात से हो। अच्छा, तो गाइस युवराज को, अच्छा इधर कश्वी शाह को, अच्छा शाह हो तुम भी, ठीक है, मैं भी शाह हूँ, वो भी शाह है, ठीक है। तो तुम्हारे डाउट्स मैं ज्यादा डिटेल में बताऊंगा तो <laughs> ओके, सो उसको भी बोलने की प्रॉब्लम है, तो मेरे को प्रॉब्लम था, तो मैं एक सर के पास गया था मेरे, तो उन्होंने जो सोल्यूशन दिया मैं शेयर करता हूँ। तो युवराज, तुमने वो मूवी देखा है क्या? पठान मूवी देखा है? शाहरुख खान का पठान कब देखा है? मतलब अप्रोक्सीमेटली सिक्स मंथ बैक, बहुत पहले, एक साल पहले, ठीक है। तो अगर मैं तुमको यहाँ पे बुलाता हूँ तो you will be able to tell story perfectly without any problem. हाँ, मतलब मेमोरी है, अभी मैंने प्रूफ कर दिया ना, तो तुम जो बोल रहे हो प्रॉब्लम है ही नहीं, बस वही मैं बता रहा था, प्रॉब्लम डज not exist. ये यहाँ पे है, उसको मूवी का स्टोरी याद है, है कि नहीं बताओ? अब भी आके तो पूरा जितना वो करण जो जोहर है ना, किसका मूवी है वो, यशराज फिल्म है ना, हाँ, तो उनको नहीं पता है, उसको एक एक स्टोरी पता है, उसने कौन सा शर्ट पहना तो वो भी उसको याद है। सही बोल रहा हूँ कि नहीं? तो तो प्रॉब्लम कहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, कुछ नहीं है, प्रॉब्लम is of focus. आप सब मूवी देखने थिएटर जाते हैं कि नहीं? थिएटर में जब मूवी देखते हैं ना तो अपना फोकस कितना जबरदस्त रहता है, मतलब बाजू दोस्त को किडनैप भी किया तो अपने को पता चलता है किधर गया है। So that kind of focus is required. तो प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, बस तुमको इस सब्जेक्ट को प्यार करना पड़ेगा लाइक अ गर्लफ्रेंड, तो काम आसान हो जाएगा। तुम उसको ऐसे सब्जेक्ट देखोगे तो बहुत प्रॉब्लम आएंगे, करेक्ट ना? तो don't worry, हो जाएगा प्रॉब्लम सॉल्व। रिवीजन में तुमको बताऊंगा कैसे करना है। तो अब इसलिए तो Revision notes का इंपॉर्टेंस क्या है, जो चैप्टर में क्लास में आठ घंटे पढ़ाता हूं, आप पैंतालीस मिनट्स में रिवाइज कर सकते हो। कितने में? और ये घड़ी लगा के इतना मैंने जबरदस्त, आप नोट्स एक बार मैंने देखना, Revision notes आपको समझ में आएगा, वेरी सुपर फास्ट रिवीजन होता है। तो एक घंटे में आप एक चैप्टर रिवाइज कर सकते हो, तो you can revise daily one chapter. इतने में नोट्स समरी फॉर्म में बनाए, उसका पर्पज ही वही है। क्योंकि जैसे सब्जेक्ट सब खत्म होते जाते हैं फिर प्रेशर आता है कि अरे चार सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट, इसके दस चैप्टर, तो मैं तुमको बताऊंगा कैसे रिवाइज करना है। But there is no problem of memory. तो डॉक्टर की दवाई वगैरह मत लेना। लास्ट बैच में एक स्टूडेंट आया था, तो उसके पेरेंट्स दवाई लेने वाले थे, किसी इसको याद नहीं रहता है, तो डॉक्टर ने दवाई दी है, बोला madam just let me check कि वो बीमार है कि नहीं। तो मैंने उसको वही पूछा, उसने सिंघम का एग्जाम्पल दिया, तो बोला मैडम इसको सिंघम को मूवी याद है, तो ये नोट्स याद है, तो डॉक्टर की जरूरत नहीं। उन्होंने एक ऐसे मारा उसको प्यार से कि बोले भाई तू झूठ बोलता है, तेरे को सब मूवी का स्टोरी सब याद है, नोट्स कैसे याद नहीं रहते। So it's a matter of focus and interest. बस तीन चार साल थोड़ा आपको दबा के पढ़ना है, बाकी क्या फिर हो जाएगा, ठीक है। एंड हम करके लेंगे, आप चिंता मत करो। चलिए, so coming back to the topic online.
जिनको प्रॉब्लम है, शार्दुल मैंने सोल्यूशन दिया है, don't worry, अपन करेंगे उसका काम। अच्छा थोड़ा बताओ ना, टैक्स होता क्या है? जैसे उसने कहा टैक्स क्या होता है? Source of revenue for the government. अच्छा गवर्नमेंट पैसा कलेक्ट, अच्छा अपन अभी पढ़, दो दिन के बाद पढ़ेंगे, अभी दो दिन मस्त एंजॉय करना है, क्योंकि आप टैक्स आपने सुना है बट एग्जैक्टली होता है कि मैं आपको स्ट्रक्चर बता रहा हूं। तो दो दिन will have only basic discussion, notes की भी जरूरत नहीं, मैं भी खुद भी नोट्स यूज करने वाला हूँ, है ना। और ये डायग्राम आपको मैं देने वाला हूँ, ये ऐड हो जाएंगे। ये डायग्राम मैं आपको, इसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट डायग्राम, इससे आपको पढ़ना बहुत मजा आएगा, फास्ट हो जाएगा। सो टैक्स क्यों कलेक्ट करते हैं? चलो मैं आपको रेफरेंस देता हूँ। Can you give me hint कि गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट क्यों करती है? ऑनलाइन आप बता सकते हैं डायग्राम देख के, आप भी बता सकते हैं कि सर गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट क्यों करती है, देख के बता सकते हैं। तुम बता सकते हो युवराज? करेक्ट। गवर्नमेंट आपको जो फैसिलिटीज मिल रही है, आपको एक्सप्रेस हाईवे चाहिए, फाइव जी चाहिए, बराबर ना, यूनिट टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, करेक्ट ना, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, अच्छे स्कूल कॉलेज चाहिए, तो पैसा कहाँ से है गवर्नमेंट? टैक्सेस। तो tax is a source of revenue for the government. तो ये छोड़ के आप बता सकते हैं क्या गवर्नमेंट कहाँ कहाँ पे पैसा खर्च करती है? डिफेंस पे करती है, सिक्योरिटी पे, और एक्सप्रेस हाईवे, और डैम्स, रेलवे, करेक्ट। रेलवे कितना खर्चा देखो, रेलवे मतलब रेलवे लाइन बिल्ड करना कितना एक्सपेंसिव एसेट है वो। और कहाँ पे खर्च करती है? एजुकेशन पे, है ना। जो भी अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स है गवर्नमेंट के स्कूल वहाँ पे फ्री में पढ़ाते हैं, तो उनका पैसा टैक्स में से जाता है। Then government के बहुत सारे स्कीम्स होते हैं, देखो वो अभी मोदी जी ने अनाउंस किया, कौन सा स्कीम, वो सोलर बिठा के देंगे एक करोड़ घर को, ऐसा कुछ तो भी अनाउंस किया, तो उनको फ्री मिलेगा, वो पैसा तुम लोग दोगे और मैं भी दूंगा, है ना। तो ऐसा होता है। तो ये अपन सब लोग जो टैक्स देते हैं अलग अलग फॉर्म में, उसका यूज गवर्नमेंट करती है फॉर डिफरेंट पर्पस। तो इसमें आपको एक जोक सुनाता हूँ, बहुत जबरदस्त है, सुनना। एक बार तीन लोग मिलते हैं, एक I think Britain के राष्ट्रपति होते हैं, एक यू एस के होते हैं और एक इंडिया के होते हैं। राष्ट्रपति नहीं, आ, कोई पॉलिटिशियन होते हैं, शायद लालू प्रसाद यादव होते हैं, मैं दोस्त से सुना था। तो बोले कि वो तो तीनों ऐसे मिलते किसी समिट में, तो वो फिर जो ब्रिटेन के है जो भी है, तो बोलते कि ये जो ब्रिज बना है ना, इसमें फिफ्टी परसेंट कॉस्ट में वो मेरा घर बन चुका है। जो ब्रिज बना है इतना बड़ा, उसमें फिफ्टी परसेंट पैसा कहाँ पे यूज हुआ है? मेरे घर पे यूज हुआ है, तो उसमें मेरा घर बन गया है। दूसरे बोलते ये तो कुछ भी नहीं। दूसरे राष्ट्रपति होते बोलते ये जो ब्रिज बना है ना, इसमें मैंने दो घर बनाए। कितने बनाए? दो घर। फिर इंडिया की बारी आती है, वो जो पॉलिटिशियन होते बोलते कि ये जो आपको ब्रिज दिख रहा है ना, इसमें मैंने पूरा ये घर बना दिया। तो बोलते ब्रिज कहाँ पे है? नहीं बोले बनाए नहीं ना। <laughs> पूरा हमने घर ही बना दिया। तो ये ऐसे होता है। काफी क्लाइंट पूछते कि सर हम टैक्स क्यों दे, यहाँ पे इंडिया में बड़े बड़े फ्रॉड होते हैं, होते कि नहीं फ्रॉड? ये फ्रॉड, फिर वो फाइव जी घोटाला, वो कोल घोटाला, then वो only one lakh eighty five thousand crore का था, मतलब लैक्स। तो ऐसे इंडिया में दस बीस हजार करोड़ के घोटाले होते रहते हैं। तो हम टैक्स क्यों दें? अब ये इंडिविजुअल चॉइस है, इसमें मैं क्या बताऊं, है ना। तो वो अपने हाथ में नहीं है, but still we have to pay taxes for, yes, bus stand के लिए ओके, एग्रीकल्चर के लिए होता है, हेल्थ केयर वेरी इंपॉर्टेंट है ना। बट हेल्थ केयर इंडिया में आपको पता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल कितने अच्छे हैं, है ना। मतलब मेरे को बताने की जरूरत नहीं, डर लगता है अंदर जाने में कि मैं वापस आऊंगा कि नहीं, है ना, है ना। It's a one sided traffic, है ना। डायरेक्ट सबको बोल के जाने के bye bye, see you next जन्मा। सो सो ये पर्पज आपको बता दिया। नाउ दो तरह के टैक्सेस होते हैं, तो सुने आपने डायरेक्ट टैक्स, indirect टैक्स सुना है क्या? नाम सुना है क्या? मीनिंग तो मैं ही बताने वाला हूँ, बट एटलीस्ट वर्ड सुना है कि नहीं? कितने ने सुना है word direct tax, indirect tax? Good. तो जिन लोगों ने नहीं सुना उनके लिए बता देता हूँ कि क्या होता है direct tax and indirect tax. आप जो लोग इनकम कमाते हो, तो आपके पेरेंट जो भी काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, whatever they are doing, उस पे जो टैक्स देना पड़ता है वो होता है डायरेक्ट टैक्स, उसको बोलते हैं income tax. And indirect tax जो होता है it is on goods and services, it is on, and जिसका नाम है अपने लिए जीएसटी। अपने लिए क्या है? जीएसटी। यस स्नेहा, आप ऑफिस में कॉल करेंगे ना तो आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। मेरे को आइडिया नहीं है फीस का स्ट्रक्चर क्या है, आपको ऑफिस में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, don't worry. Yes, या फिर तुम्हारा नंबर ड्रॉप कर दो, मैं टीम को बोल दूंगा तुमको कॉल करने के लिए, what is okay for you. तो ऑनलाइन बता सकते हैं क्या कौन से टैक्सेस है? Direct tax and indirect tax. Indirect tax is on goods and services. तो पहले अपन इसका मीनिंग समझते हैं, क्योंकि अपना सब्जेक्ट का एक पार्ट ही क्या है, इनडायरेक्ट टैक्स लॉ, है ना। तो पहले समझते हैं इसका नाम डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स क्यों रखा, सलमान खान शाहरुख खान क्यों नहीं रखा? वो भी रख सकते, अच्छा नाम है दोनों। Why direct tax, why indirect tax? मेरा नाम क्यों नहीं, आपका नाम क्यों नहीं? तो let's understand the basic concept कि इनडायरेक्ट टैक्स होता क्या है। तो जो गुड्स एंड सर्विसेज पे लगता है ना, किस पे लगता है, उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। जैसे अभी आप मेरे को बताएंगे क्या कि आप आ, कौन से कौन से सर्विसेज या गुड्स यूज कर रहे हैं। जैसे अभी आप क्लास ज्वाइन करोगे उस पर क्या होगा, जीएसटी आएगा ना। और कहाँ कहाँ पे टैक्सेस लग रहे हैं? आपने लग्जरी गुड्स लिए, मोबाइल लिया, उस पर टैक्स है, कपड़ों पे टैक्स है, और आप कहीं पे खाना खाने जाते हैं वहां पे टैक्स है। तो जहां जहां पे गुड्स एंड सर्विस है, आपका मोबाइल फोन सर्विस है, क्लासेस है सर्विस, कोई जिम जा रहा है, तो जहां जहां पे गुड्स एंड सर्विस आते हैं वहां पे आपको क्या लगता है, इनडायरेक्ट टैक्स लगता है। क्या लगता है? अभी पहले अपन समझते हैं इसको इनडायरेक्ट टैक्स क्यों बोला जाता है। It's very easy, है ना। Why it is called as indirect tax? आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं, ये एग्जांपल जरा देखिए, इसमें आपको समझ में आएगा कि इसको इनडायरेक्ट टैक्स क्यों बोला गया है। एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको मैं, ध्यान से सुनना। अच्छा, बेसिक मैंने क्या बता दिया, what is indirect tax? Tax which is levied on goods and goods में कौन सा एग्जांपल है? मोबाइल। एंड सर्विसेज में अपने क्लास ज्वाइन किया, इंटरनेट हो सकता है, जिम, सलून, जहां जहां पे आप सर्विस एंजॉय करें, होटल में जाना, इस पे क्या लगता है? उसमें भी टैक्स लगता है। एंड अभी बहुत सारे टैक्सेस है, बट अभी मेरा फोकस किस पे है? जीएसटी, क्योंकि अपने को अभी किस पे काम करना है? जीएसटी पे काम करना है। ओके, सो एक एग्जांपल लेते हैं, ये है टाटा मोटर्स। ठीक है, टाटा मोटर्स क्या बनाते हैं, है ना? सोचना क्यों पड़ा, टाटा मोटर्स बोल रहा हूं मैं, थोड़ी पार्ले जी का बिस्किट बनाते हैं। अरे बोलो ना, क्या बनाते हैं? कार बनाते हैं ना। तो ये कार क्या है, गुड्स या सर्विस है? ऑनलाइन आप बताएंगे, कार गुड्स है, बराबर है। तो गुड्स पे तो टाटा मोटर्स पहले क्या करेगा, ये गाड़ी अच्छा डायरेक्टली आपको मिलता है, बीच में डीलर होता है, डीलर। तो टाटा मोटर पहले गाड़ी किसको बेचेगा? डीलर को बेचेगा। एंड फिर डीलर किसको बेचेगा? कस्टमर को, बराबर है। तो अपन शोरूम में जाके खरीदते हैं, सो तीन लोग इन्वॉल्व है। तो आपका जो भी टू व्हीलर फोर व्हीलर जो भी है वो अपन ने डायरेक्टली कंपनी से नहीं खरीदी, बीच में कौन है? डीलर है। अपन डीलर से खरीदते हैं, डीलर किससे खरीदता है? कंपनी से। सो देखो कैसे होता है। अब ये टाटा मोटर्स जब गाड़ी बेचेगी तो उस पर जीएसटी लगाएगी। हाँ, अभी एज्यूम करो दो लाख रुपए, कैलकुलेशन पे मत जाना, अपन बेसिक लेक्चर पे, तो अभी बस एज अ स्टोरी करके समझ लेना है, कैलकुलेशन पार्ट पे आपको भी इन्वॉल्व नहीं होना है, क्योंकि मैं अभी कुछ स्टार्ट ही नहीं किया है। ये बस टैक्स वर्ड में आपको बता रहा हूँ कि टैक्स होता क्या है। फिर कल से धीरे धीरे अपन पढ़ना स्टार्ट करेंगे, कल से भी नहीं परसों से। तो दो लाख रुपया उन्होंने जीएसटी लगाया, किस पे लगाया? डीलर के ऊपर। अभी डीलर गाड़ी किसको बेचेगा? डीलर गाड़ी किसको बेचेगा? आपको बेचेगा। अच्छा अभी ध्यान से सुनना, आप टाटा मोटर्स हो, एक एग्जाम्पल लेते हैं, अपन ने दस लाख की गाड़ी बेची, एग्जाम्पल के लिए दो लाख का जीएसटी लगाया, तो आपने टोटल कितना टैक्स लगाया डीलर को? दो लाख, और टोटल बिल वैल्यू बारह लाख हो गया। कैसे बारह लाख? दस लाख रुपए कार का वैल्यू, दो लाख रुपया जीएसटी, या तो कोई प्रॉब्लम? परफेक्ट। अभी ये दो लाख रुपए डीलर किसको देगा बोलो? टाटा मोटर्स ने बारह लाख का बिल दे दिया, सोच के आंसर देना, डीलर कितना देगा? अगर आप डीलर हो तो टाटा मोटर्स को आप बारह लाख दोगे कि नहीं दोगे? अरे हाँ या ना, दोगे ना ऑनलाइन? यस। तो ये फिर टाटा मोटर्स दो लाख रुपए किसको दे देगा? खुद रखेगा या गवर्नमेंट को देगा? सोच के आंसर देना फटाफट। गवर्नमेंट को देगा, क्योंकि ये रेवेन्यू उनका नहीं है। तो गवर्नमेंट के हिसाब से सोचो, गवर्नमेंट को जो रेवेन्यू मिला वो दिया है तो टाटा मोटर्स ने, बट एक्चुअली उन्होंने दिया है या उन्होंने बर्डन डीलर पे पास ऑन किया है, बराबर है। मतलब अल्टीमेटली अगर मैं पूछता हूं कि टैक्स किसने दिया तो आपका आंसर क्या होगा? डीलर। अल्टीमेटली टैक्स किसने दिया? डीलर। मिला किसको? गवर्नमेंट को। अच्छा next question everyone must answer, dealer ने डायरेक्टली दिया या थ्रू चैनल दिया?
करेक्ट, इसलिए उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। इसलिए उसको क्या बोलते हैं? इनडायरेक्टली बर्डन डीलर पे आ गया है। बर्डन किस पे आ गया? डीलर पे इनडायरेक्टली आ गया। पहले गवर्नमेंट ने टाटा मोटर्स पे बर्डन डाला कि भाई जब भी तू गाड़ी बेचेगा हमको जीएसटी चाहिए। उन्होंने अच्छा जीएसटी कौन बेयर करेगा? End user. तो टाटा मोटर्स के लिए एंड यूजर कौन है? डीलर। डीलर के लिए कौन है? अपन लोग हैं। ओके, तो बोलो अभी आप बताओ why it is called as indirect tax. At least दो स्टूडेंट मेरे को बताएंगे इसको इनडायरेक्ट टैक्स क्यों बोलते हैं। हाँ करेक्ट, बर्डन क्या हुआ है? Pass on. तो what is indirect tax? जिसका बर्डन क्या हुआ है? पास ऑन हुआ है। अभी आप बताइए, आपने जो क्लास में फीस दिया है, जो हमने गवर्नमेंट को पे किया है, वो एज ए यस अकेडमी हमने हमारे जेब से दिया है या आपसे लेके दिया है? वो कौन सा टैक्स है? बस this is called as indirect tax which is paid through. अच्छा सर हम क्यों नहीं भर सकते? आपने क्वेश्चन पूछना चाहिए, क्योंकि फिर आपको हर एक को जीएसटी का नंबर लेना पड़ेगा जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। जीएसटी का कंप्लायंस करना पड़ेगा जो आपके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि हर एक के लिए इंडिया का नहीं, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। And there is no guarantee you will pay. India में आप भर दोगे, बाकी लोग गायब कर देंगे टैक्स। तो गवर्नमेंट को आप पे भरोसा नहीं है, उनको पता है कि आप टैक्स डुबाने के लिए किस लेवल तक लोग गिर सकते हैं। Correct, thank you so much. तो इसलिए उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। Now और एक आगे बढ़ते स्टेप, अभी बताओ डीलर जो है, टाटा मोटर्स ने डीलर को लेट से दस लाख में गाड़ी बेची, डीलर मार्जिन ऐड करके बेचेगा या दस लाख का गाड़ी दस लाख में बेचेगा? मतलब डीलर का प्राइस अपने लिए ज्यादा रहेगा ना, तो डीलर का जब प्राइस बढ़ेगा तो उसके ऊपर लगने वाला जीएसटी भी बढ़ेगा कि नहीं? क्या नहीं बढ़ेगा? दस लाख पे अगर दो लाख रख रहा है, डीलर ने सपोज ग्यारह लाख प्राइस सेट किया तो ग्यारह लाख पे जीएसटी ज्यादा लगेगा। तो डीलर जब कस्टमर को बेचेगा जेठालाल को, उसने जेठालाल से ढाई लाख का जीएसटी कलेक्ट कर लिया। कितना कर दिया? ढाई लाख। अभी ढाई लाख के दो पार्ट है। Yes online thank you, correct है। सुनो, ढाई लाख के दो पार्ट है, कौन बता सकता है ढाई लाख के दो पार्ट क्या है? एक दो लाख का वो पार्ट है जो टाटा मोटर्स ने डीलर को पास ऑन किया था, एंड डीलर किसको पास ऑन कर रहा है? कस्टमर को। एंड पचास हजार का कौन सा पार्ट है? जो डीलर का जो मार्जिन है, आपने कहा ना कि डीलर फुकट में नहीं बेचेगा, मार्जिन, उस मार्जिन के ऊपर जीएसटी लगेगा। उस मार्जिन के ऊपर क्या लगेगा? जीएसटी लगेगा। तो डीलर ने कस्टमर से कितना कलेक्ट किया? ढाई लाख। अच्छा, डीलर ढाई लाख भरेगा या डीलर ऑलरेडी दो लाख उसमें से दे चुका है टाटा मोटर्स को, जो गवर्नमेंट को मिल चुका है? गवर्नमेंट के हिसाब से सोचना, you are a government now, total गाड़ी पे आपको टैक्स कितना मिलना चाहिए? ढाई लाख। कितना मिलना चाहिए? ढाई लाख। टाटा मोटर्स के थ्रू कितना मिला है? दो लाख। तो फिर डीलर कितना देगा? पचास हजार टैक्स देगा। ऐसे ही वर्किंग होगा।
डीलर कितना देगा? पचास, है ना। इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं वैल्यू एडिशन। मैं आगे बिल्ड करूंगा, आप टेंशन मत लो अभी। वैल्यू एडिशन का मतलब क्या है कि आप जितना मार्जिन ऐड करोगे उस पे ही टैक्स लगेगा। अभी बताओ, अगर ये हमको बेसिक नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करूंगा, कुछ फायदा होगा क्या? समझेंगे? इसलिए मैं घाई नहीं करूंगा, अपना दो तीन दिन बेसिक्स चलेगा, what is tax only. फिर मैं धीरे धीरे जैसे मेरे को कॉन्फिडेंस आएगा कि आपको बेसिक समझ में आ रहा है, एक लेवल पे मैं आपको लेके आऊंगा, एंड उसके बाद फिर मैं क्या करूंगा, पढ़ाना स्टार्ट करूंगा। ठीक है, सो घाई मत करना, बहुत मजेदार सब्जेक्ट है, you are going to enjoy this subject. बस पेशेंस रखना, क्योंकि घाई करके मैं आगे गया तो फिर ऐसा ना हो कि आपको समझ में नहीं आएगा। और एक चीज आपको करना है, अगर आपको लगता है कि कहीं पे मेरा स्पीड फास्ट हो रहा है तो आप मेरे को जरूर बताओ, क्योंकि मैं आपको फर्स्ट टाइम पढ़ा रहा हूँ। मैं लेक्चर में सबको बताऊँ कि अगर आपको मेरा स्पीड फास्ट लगता है तो मेरे को इमीडिएटली आके मिलो कि सर हमको थोड़ा फास्ट लग रहा है यहाँ पे। So what are problem you are facing, let me know right now. Am I clear? एक बार एक चैप्टर हो गया ना, मैं आपको खुद पूछने वाला हूँ। अभी आप कुछ गेस मत करना, let me finish one chapter at least, तो फिर आपको आइडिया आएगा मेरा स्पीड कैसा। मेरे को भी आपके रिस्पॉन्स बेसिस पे बैच का समझ में आता है, क्योंकि मेरा स्टाइल हर एक बैच के हिसाब से चेंज होता है, हर एक बैच के स्टूडेंट का अंडरस्टैंडिंग अलग होता है, तो मेरे को वो एडजस्ट करके पढ़ाना पड़ता है। तो जब तक आप मेरे से इंटरेक्ट नहीं करोगे मेरे को समझ में, हाँ आप इंटरेक्ट नहीं करेंगे तो मैं एज्यूम करूंगा सब समझ में आ रहा है। सो, जितना आप इंटरेक्ट करोगे, जितने डाउट पूछोगे, I will be more than happy. तो मेरे को ऐसा बैच चाहिए कि जो मैक्सिमम डाउट पूछे, ताकि आपको ही पढ़ने में मजा हो। मतलब जब आप मेरे लेक्चर को आएंगे, you should enjoy the lecture, कि आज कुछ नया सीखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि बर्डन लेकर टैक्स पढ़ना है, you should not come with this mindset. So आपका हर एक फालतू से फालतू डाउट, छोटे हर एक डाउट क्लियर होगा। बस बोलो आपको अप्रोच किसको करना है, मेरे को करना है, मेरे स्टाफ को करना है, या प्रसाद को करना है? हाँ, तो आपको मेरे को इमीडिएटली कोई भी प्रॉब्लम हो, ऐसे हो सकता है कि ये कॉन्सेप्ट समझा ही नहीं सर, फिर भी आपको इमीडिएटली मिलना है, क्योंकि मैंने आपके लिए बैकअप क्या रखा है, रिवीजन सेशन जो शाम में होगा। तो जैसे मैं चैप्टर वन का रिवीजन लूंगा न्यूमेरिकल, मैं आपको पूछता हूँ कि आप मेरे को इनपुट्स दो, मैं आपके लिए क्या लूँ, नहीं तो फिर मैं मेरे हिसाब से डिसाइड करता हूँ। तो आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, तो हर एक चीज का फायदा लेना है। जहां जहां पे डाउट है करना क्या बोलो, इमीडिएटली मेरे को पूछना है, किसी ने नहीं समझा है। होल्ड करके रखोगे ना क्या होगा, आगे की तकलीफ और बढ़ जाएगी, क्योंकि सभी चैप्टर क्या है, कनेक्टेड है। तो वेर एवर you think कि हमको यहाँ पे गड़बड़ लग रही है, टैक्स रिलेटेड कुछ भी डाउट हो, let it be small doubt, immediately पूछना है सर ऐसे ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है क्या करें। आपको अगर डर लगता है, मेरा ऑफिस ऊपर थर्ड फ्लोर पे सबको पता है। अब मैं हर एक लास्ट बैच में हर एक स्टूडेंट को टाइम दिया था कि मैं फोर टू फाइव अवेलेबल रहता हूँ स्टूडेंट्स के लिए, काफी स्टूडेंट डाउट पूछने के लिए आ सकते हैं। तो अगर आपको भी दिन में कुछ प्रॉब्लम आता है तो फोर टू फाइव ऊपर आ सकते हैं, बस मेरे को इन्फॉर्म करके आना, अपन टाइम आपको वहां पे मैं डाउट्स क्लियर करता हूँ। सो मेरे तरफ से पूरा फ्रीडम है, बस you should approach me. अगर आपने अप्रोच ही नहीं किया तो क्या होगा बताऊं, रिजल्ट में गड़बड़ होगा। और ध्यान में रखना, ये ऐसा स्केल है ना, यहाँ पे स्टूडेंट फेल नहीं होता है, फैकल्टी फेल होता है।
क्योंकि अगर आप फेल हो गए तो मेरा रिजल्ट खराब होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा? तो ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। So I have to give my fifty percent, you have to give fifty percent. अगर आपने फोर्टी नाइन दिया या फिर मैंने फोर्टी नाइन दिया, result is not ninety nine, is thirty nine. ये इक्वेशन ध्यान में रखना है। मैं उसी इक्वेशन को फॉलो करता हूँ, क्योंकि मेरे क्योंकि मैंने भी अगर आपको सही तरह से कंटेंट नहीं पढ़ा है तो फिर आपको क्या होगा, समझेंगे नहीं आप एग्जाम में। बट ऐसा अभी मैंने आपको बताया, मैं आपको दस चीजें देने वाला हूँ, तो you don't worry about the exam. Exam में जो आने वाला मैं क्लास में करा के लेने वाला हूँ। सो फर्स्ट थिंग आप वो टेंशन निकाल दो कि एग्जाम में क्या आएगा। जो मैंने आपको कंटेंट रिसोर्स दिए वो आपको सब एक बार करना है अच्छे से, बस that's it. You just have to go through entire material, more than enough. और दो पेपर चेक कर लो, प्लस मॉडल में आपको बोला घर पे सॉल्व करो। आप जब घर पे सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अपन क्लास में किस स्केल पे कर रहे हैं, उसके हिसाब से मॉडल में काफी इजी क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। सो, इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। इसको क्या बोलते हैं? हाँ, तो what is direct tax, what is tax जिसका बर्डन हम क्या करते हैं? हाँ, अच्छा, अभी डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है, यस करेक्ट। अभी बताइए, आपके पेरेंट्स जो भी काम कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पेरेंट्स क्या कर, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, बिजनेस तुम्हारे जॉब करते हैं, तो अभी इन दोनों के पेरेंट्स एक बिजनेसमैन एक जॉब करता है। अभी इनकम टैक्स देते रहेंगे, ये इनकम टैक्स किसी और को देते हैं या खुद भरते हैं? खुद भरते हैं ना। आपके पेरेंट्स जो भी काम कर रहे हैं वो इनकम टैक्स खुद भरते हैं या किसी और को देते हैं? मतलब खुद ही भरते हैं ना, भले उनका मेरे से कंसल्टेंट रहेगा, बट वो किसी बर्डन पास ऑन होता है क्या? इसलिए उसका नाम दिया डायरेक्ट टैक्स, है ना। So what is direct tax? मुंह पे झापड़। And what is indirect tax? एक मूवी आता पता है क्या, मिस्टर इंडिया, देखा आपने अनिल कपूर का? झापड़ तो मिलता है बट किसने दिया समझ में नहीं आता है। वो है इनडायरेक्ट टैक्स। वो क्या है? इनडायरेक्ट टैक्स है। तो बर्डन इनडायरेक्टली आपके ऊपर आता है। एंड हर एक, मेरे ऊपर भी आता है इनडायरेक्ट टैक्स, हर एक आदमी देता है, ऐसे नहीं कि आप ही दे रहे हो, ऐसे नहीं है आप ही दे रहे हो। मतलब इन शॉर्ट, अभी देखो इंडिया में हो क्या रहा है मैं आपको बताता हूँ, एक एग्जाम्पल देता हूँ, आप बोलेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग है। Let's say you earn hundred rupees, एक एग्जाम्पल है। सबसे पहले टैक्स आएगा, इनकम टैक्स जो आपको जेब से देना है, थर्टी रुपीज एज्यूम करो, बचा कितना? सेवेंटी। सेवेंटी में आप जहां जहां पे स्पेंड करोगे that amount also include G S T. So unfortunately अपने को डायरेक्ट टैक्स भी देना पड़ता है एंड जी एस टी भी देना पड़ता है। फिर बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि sir is there double taxation? वो मैं आपको कल के सेशन में बताऊंगा कि there is no double taxation. क्योंकि ऐसा फील होगा ना कि सर मेरे डैड ने तो इनकम टैक्स दिया, बाद में जो पैसा, जैसे आप आप लोग यहाँ पे फीस पे कर रहे कि नहीं, your parent must be earning some X amount, उसमें से क्या कर रहे हो, पहले इनकम टैक्स पे कर रहे हैं एंड बचे अमाउंट में से क्या कर रहे हो, खर्चे कर रहे हैं। जहां जहां पे खर्चे कर रहे हैं वहां पे जी एस टी है कि नहीं बोलो? आप मोबाइल खरीदो जी एस टी है, हर एक चीज पे जी एस टी है, except breathing there is a tax on everything. बस उतना ही बाकी है कि गवर्नमेंट वो भी काउंट करेगा कि एक मिनट में तेरी इतनी सांसें हो रही है, उसके बाद ब्रीदिंग टैक्स।
है ना। जैसे पाकिस्तान में वो टैक्स लाया था ना, आ, कौन सा टैक्स लाया था वो, डेड होने के बाद वो ये करते ना, उसके ऊपर टैक्स लगा रहे थे। हाँ, मतलब डेड बॉडी अगर आपको अंदर रखना है तो उसके ऊपर टैक्स लगाया था उन्होंने, क्योंकि उनकी इकोनॉमी बहुत प्रॉब्लम में है। वो लाया कि नहीं पता नहीं, बट बहुत न्यूज आया था उसका। हाँ, वो टैक्स है वहां पे, वो मौत होने के बाद ये करते ना, बरी करते कि नहीं, तो वो जमीन वो आप यूज कर रहे हैं ना, वो उसके ऊपर टैक्स। उसका नाम भूल गया मैं, आपको कल रिसर्च कर बताता, आप गूगल कर मिल जाएगा। वो लगा कि नहीं पता नहीं, बट बहुत झगड़ा होता उन कंट्री में, ये कौन सा टैक्स है, क्योंकि गवर्नमेंट पैसा नहीं था ना देश चलाने के लिए, बैंक रिस्क पे था वो, तो ऐसे बहुत सारे टैक्सेस लगाए जाते थे। ठीक है, तो कौन सा, अभी last question for the day and then will stop. आपके हिसाब से इन दोनों में से ऑनलाइन सब लोग आंसर देना, कौन सा टैक्स कलेक्ट करने में गवर्नमेंट को दिक्कत होती रहेगी, जरा बताओ। हाँ, डायरेक्ट टैक्स, क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है सुनो, इनडायरेक्ट टैक्स का पता ही नहीं चलता कि आपने दिया है। एक एग्जाम्पल देता हूं, जैसे आप ब्रेक में जाते बोलते भाई बालाजी चिप्स देना, बालाजी तानाजी आपको जो भी पसंद है, आप दस रुपए देते चिप्स लेके आते, you think of only ten rupees, उसमें जीएसटी ऑलरेडी इंक्लूड रहता है। So wherever you spend money, जैसे अभी क्लास खत्म होगा काफी लोग ओला से जाएंगे, ओला उबर लेके जाएंगे, उसमें जीएसटी रहता ही है। तो काफी जगह पे क्या है जीएसटी, तो इनडायरेक्ट टैक्स का पता ही नहीं चलता है। झापड़ बाय मिस्टर इंडिया लगता है, बट रिस्पॉन्स किसको, सामने कोई दिखना तो चाहिए मारने के लिए। गुस्सा तो आ रहा है but no is there to, उसको मारूंगा किसको। डायरेक्ट में कैसे ऐसा झगड़ा होता है, क्योंकि अपने को पता है कि मेरी जेब से जा रहा है, तो डायरेक्ट टैक्स में फ्रॉड बहुत ज्यादा होते हैं। मतलब इंडिया तो खतरनाक कंट्री है, यहाँ पे जीएसटी में उतने फ्रॉड होते हैं वो अलग बात है, but theoretically as a faculty मेरा आपको बताना काम है कि डायरेक्ट टैक्स में क्या है, चांसेस ज्यादा होते हैं, क्योंकि लोगों को देने की इच्छा, दर्द होता है। जीएसटी कैसा हम आपसे लेके भर रहे हैं, we know we don't have any दर्द, है ना। आपसे लेके क्या करना है, बर्डन पास ऑन, आपसे लेके गवर्नमेंट को भरना है। सो इनडायरेक्ट टैक्स में इतना प्रॉब्लम नहीं है। डायरेक्ट टैक्स रिकवर करते करते गवर्नमेंट को नाक में दम आ जाए, क्योंकि लोग ऐसे खतरनाक तरीके ढूंढते हैं, कितना भी गवर्नमेंट प्रूफ मतलब लॉ खतरनाक, अपने में टैलेंट की इंडिया में कमी नहीं है। हर एक चीज का जुगाड़ अपने पास है, हर एक चीज का। ठीक है, चलिए तो गाइस आज इतना ही करते हैं, टाइम हो गया सिक्स थर्टी फाइव हो चुके हैं, मेरा टाइम सिक्स थर्टी था, तो आज मैंने आपको बेसिक बता दिया है। कल से अपन क्या करेंगे, थोड़ा और पढ़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, चलो तो guys thank you so much and कल मिलते हैं साढ़े पांच बजे। Bye bye. चलो ऑनलाइन बाय बाय एवरीवन, कल मिलते हैं, कल मिलते हैं फाइव थर्टी को।